विदेशते सोने की तसकरी करने वालों पर एरपोर्ट पर कस्टम विभाग की पैनी नजर रहती है एरपोर्ट पर स्कैनिंग और चेकिंग करने वाले अफसरों को गच्चा देने के लिए तसकर भी एक से बढ़कर एक अनोखे तरीके अपनाते हैं ऐसे कई मामले हम आपको पहले भी दिखाते रहे हैं इसी कड़ी में एक ताजा केस सामने आया है यूपी के वारानसी से यहां के लाल बहादुर शास्त्री अंतराश्त्री हवाई अड़े पर फिछले दिनों शार्जा से दो यात्री लेंड किये इन में से एक था आजमगर जिले का रहने वाला रियास रियास को हौर से देखिए आपको सब कुछ सामाने लग रहा होगा अफसरों को भी पहले सब ठीक लगा था लेकिन स्कैनिंग के दोरान पता चला कि शरीर के उपरी हिस्से में रियास ने कुछ छिपाया हुआ है फिर कस्टम अफसरों की नजर रियास के बालों पर गई और आगे क्या हुआ खुद देखिए रियास ने नकली बाल या विक के नीचे काली पॉलेथिन में सोने का ये पेस्ट छिपाया हुआ था जिसे देखकर अफसर भी चौक गए सोने का ये पेस्ट विक के अंदर छिपा कर सिर से चिपका कर रखा गया था दरसल रियास ने सोने की तसकरी के मकसद से ही अपना सिर्म उड़वाया था और फिर विक के अंदर सोना छिपा कर शार्जा से भारत ला रहा था लेकिन वो कहते हैं ना सिर्म उड़ाते ही ओले पड़ जाना तो रियास के साथ कुछ वैसा ही हो गया वहीं रियास के साथ आए एक दूसरे यात्री के पास से भी काटन के निचले हिस्से से सोना बरामद हुआ दोनों को मिलाकर कुल 884.700 ग्राम सोना बरामद हुआ जिसकी खीमत 45 लाख रुपए बताई गई है पकड़े गए दोनों आरूपियों के खिलाफ कस्टम विभाग अब आगे की कारवाई में जुट गया है बालों के अंदर सोने की बरामदगी का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर वाइरल है लोग एक और जहां तसकरों की तरकीबे देखकर हैरान है तो वही कस्टम अफसरों को भी बधाई दे रहे हैं कि उनकी पैनी नजरों से तसकर बच नहीं पा रहे